परम पूज निरियापक श्रमण मुनी पुंगव 108 श्री सुधा सागर्जी महराज की अमरित वानी से भक्त धन्य हो रही है अमरित सुधा सभागार में प्रते दिन गुरु भक्ती का एक अलगी नजारा देखने को मिल रहा है 22 अगस्त को पुलक मंच की महिलाओने निरियापक मुनी पुंगव श्री सुधा सागर्ची महराज की श्री चर्णों में मंगलाचरण की शांदार प्रस्तोती से सभागार की रोनक और बढ़ा दी मंगलाचरण से पूर मंच संचालक मनोजन ने 23 अगस्त को प्रभू पावशनाद भगवान की मोक्ष कल्याणक पर होने वाली आयोजन की बारे में विस्तार से बताया कल ठीक साड़े छे बजे शांतिधारा प्रारंब हो जाएगी पौने साथ बजे यहाँ पर भगवान को विराज़त करने लाया जाएगा साथ बजे से यहाँ संगीत में पूजन प्रारंब हो जाएगी सामुहिक पूजन इस पंडाल में और आट बजे से पुझ श्री के प्रवचन यथा समय पर होंगे और निर्वान लाडू प्रवचन के बाद नौ साड़े नौ के बाद यहाँ पर चड़ेगा गुरू के श्री चड़ों में अपना शीष नवाकर गुरुभक्त मुनी पुंगश्री के आशिरवास से खुद को धन्य कर रहे हैं हर रोज गुरू की आराधना कर अपना दिन मंगल में बना रहे हैं मुनि पुंगवश्री सुधा सागर जी महाराज के दर्शन को भक्त इतने आतोर रहते हैं कि जहां मुनि श्री के चरण पढ़ते हैं वहीं गुरुभक पहुच जाते हैं मुनि श्री के मंगल प्रवचन सुनने का अफसर मिल रहा है और ज्यान की बातें भक्त सीख रहे हैं मुनि श्री ने अपने मंगल प्रवचनों में कि लोगों का भवश्य उच्वल होता है इसके बारे में बताया हो ये रहा है कि प्राताय काल तो हसता हुआ उठता है विक्ती साम को रोता हुआ लोटता है जिन्दी का सबसे बड़ा अब सगुन है गर से जब निकलता है, विकती बड़ी खुशी-खुशी निकलता है जापार के लिए, धंदा के लिए साम को वो उदाशीन होके लोटता है विध्यारती इंटर्यू देने जाता है बड़ी खुशी से सब के पैर छूता है भग्वान की बढ़ ना करता है और रिजल्ट खुलता है तो रोते हुए दिखाई देता है क्यों हो रहा है अलशा हमें साम अच्छी करना है प्रभात अच्छा होने से बरतमान अच्छा होता है और साम अच्छी होने से भविस अच्छा होता है आग्रा इस्थित M.D. Junior Inter College के अम्रिस सुधागार सबागार में प्रती दिन ऐसे ही धर्म की गंगा भेह रही है और आगरा ही नहीं देश भर के भक्त मुनि पुंगव श्री सुधा सागर जी महाराज की दर्शन को आतोर रहते हैं